पंजाबी वाइट बोर्ट पेश कर दे हम कविंता गुलाब दी फसल ते इस दी व्याख्या पेश ये कविता गुलाब दी फसल सनु थापना गुरू गो बिंद जी दी सीस तली ते रखना जान दे हा तत्ती तवी ते बैठके गीट गईये आरे हेठ वी जिन्दगी मान दे हा सीस गंज ते गड़ी चम कोरवाली सानु आज वी जुजना दस देने जाके पुछलो कंद सरहंद दीनू बाल चिने हो एक तना हस देने मीर मनुने वाडियां लख पाईया असी फेर विखिडे गुल जार वांगू बड़े सिरा दे जदों सी मुल पैंदे हुन्दे होसले सगों अंगे आर वांगू तोटे जिगर दे समने कर्ण तोटे मामा डकरे चोड़ी पवाँ दियाने उच्चा सुट के बोच दे नेचे आते पोरा फेर भी नहीं कब राओं दियाने बंद बंद वी कट के वेख चुके फुल मैकनों फेर ना बंद होए चाड़ चर्खडी पर्ख दे सिदक साड़ा साड़े होसले होर बुलंद होए एस मिट्टी दे नाल है इशक सानू नाल खून दे इसनू रंग दे रे कानू वान दे जंगला विच बैठे खैर फेर विदेश दी मंग दे रे कोईले आन के उस थाँ चैक दी है जित्थे जित्थे शहिदा दी रत डुले ओथे फसल गुलाब दी मैक दी है साड़ी पिठते खड़ा इतहास सड़ा साड़ी पिठते खड़ा इतहास सड़ा सन्नु मान है लहू दे रंग युते असी जान दे किस तरा लड़ीदा है पैर पैर ते अपनी मंग युते पैर पैर ते अपनी मंग युते प्यारे बच्चियों कविता गुलाब दी फसल दी व्याख्या दो पहला सानु को जे इतिहासक तथा इतिहासक थावां ते गुरुआ पीरा महां अन्शी ही दा वारे पता होना चाहिदा है ताहीं ऐसी इस कविता दी व्याख्या चंगी तरा कर सकते हैं कविता विच जिकर आया है गुरु गोविन सिंग जी दा उन्ना दा जनम 1686 विच पटना शेहर विच होया सी गुरु जी ने अपना पूरा परिवार माता पिता चार पुत्तर दे खोद नू तर्मतों देश्टों कुरवान कर दिकता से इस तो वाज जीकर है तत्ती तवीदा पंजमे गुरु अर्जन देव जी उन्ना देव पुदेश्यां दा असर पूरी लुकाईते होया अकबर दा पुत्तर जहांगीर जदों गत्ती ते बैठा ता गुरु जी दे व्रोधियां ने उस ते कान पर ने शुरू कर देते जहांगीर ने गुरु जी नू हाजरत मुहम्मद दी खुशामद वाले शावत गुरु ग्रान सेवेच धर्ज कर ली किया उन्ना दे मना कर्ण ते व्रोधियां दे कैन ते गुरु जी नू शिहीद कर्ण दा होकम देता गया गुरु जी नू तत्ती तवी ते बठाया गया ते उन्ना दे शुरीर उपर तत्ती रेत पाई गई एस तरा 16 मई 1606 दे वेच उन्ना नू शिहीद किता गया आरेहेट जिन्दगी एशब जेड़ेने कवित्ता विचाएने इस्तास बंद गुरु तेग बहा दरजी ते उन्ना दे सिखानार है जोदो कश्मीरी पंड़ दुखी होके गुरु तेग बहा दरजी कोल आए ताँ गुरु जी ने कहा इस वक्त किसे महान बंदे दे बलिदान दी जरूरत है ताँ उस वक्त बाल गुविंदर आएने कहा सी पिता जी तो हाटे तो महान हो और कौन हो सकता है इस परकार गुरु जी मुगल हकूमत नाल गल कर लई उनना दे जुल्म दा वरोद कर लई आगरे वलचल पे उन्ना नू ते उन्ना दे पंज सिखा नू पाई मतिदास पाई सतिदास पाई द्याला पाई गुर्दित्ता जी ते पाई जैता जी नू गर्फतार कर लिया गया जदों मुगला नाल उनना दी गल्वात सीरे ना चड़ी ता हकूमत दे गुरुजीनु शिहीद करंदा हुकम दे दिता उनना नुता रंबदनलई केहा पार उनना ने मना कर दिता गुरुजीनु ड्रॉण लिए पहला उनना दे सिख्खा दी शिहीद दित्ती गई पहला पाई मती दास नू सिकंजे विच कासले आ गया ते आरे नाल चीर के उन्ना नू दो फार करके उन्ना नू शिहीद किता गया तस्वीर विच देख रहे हूं के किस तरह पाई मती दास जीनू शिहीद किता जा रहे है इसतना पाई द्याला नू उबल दी देग विच पाके पाई सतीदास नू रूम विच पाके स्षीद किता गया से शीश गंज ओ गुर्दवारा ओ जगा है जिते गुरु तेगभा दर्जीदी जाद विच गुर्दवारा सहे बने होया है शीश गंज विखे दिल्दी दे चांदनी चौक विखे ही गुरु तेगभा दर्जीदी नू में पाशानी शीहीद किता गया से इस तो बाद की विटा विच जिकराओ दा है गड़ी चमकार दा गड़ी चमकार ओ था है जित्थे मुगला ते सिख फौज दे दरम्यान लड़ाई होई सी 1704 इस विदे विच इत्थे गड़ी दे विच सिर्फ चाली सिक सन ते बाहर लखा दी मुगल फौज ने के रापाया होया सी एत्थे ही गुरु गोविन सिंग जी दे वड़ी सहीव जादे बाबा अजी सिंग ते बाबा जुज़ार सिंग शिहीद होई से सरहंध दे जुकांद सरहंध पजावदा यक्रे आसक का स्वा है गुरु गोविन सिंग जी दे शोटे सहव जादे बाबा जुरावर सिंग ते बाबा फते सिंग नूँ सरहांद दे नवाव ने गिर्फतार करके तरम बदन लई किया पर इनना बच्चया ने अपनातार नी शड्या एस दे बदले उनना नूँ जिन्दा ही निहां वेच चेन के शीद करन दा हुकम दिफता गया एक अटना वी स्तारां सो चार दे वेच कटी अगे मीर मनू जड़ा की पंजाब दा एक जालम सुबेदार सी स्तारां सो अड़ता आली तो लहके स्तारां सो तरवंजा तक ओहो पंजाब दा गवर्नर रहा सुबेदार रहा उसने सिख्छ नाल दुशमणीन वांदे होए नरदोज सिख्छा नू कतल करन दा हुकम दितता जो भी मुसल्मान सिख्छ दे सिरव आठ के लिए होंदा उनना नू इनाम दितता जाँदा इसे करके के विता देवेच्च बड़े सिहरां दे मुल पने तां उन्नह दे सिखां दे सिरां मुल पाया जान दा उन्ना नो इनाम देता जान200 यह टो बाद उसने के कडम जुल्म दी हो रखे बार दे हो constah छोटे ते मासूम बच्चानू कतल करना शुरू कर देता छोटे बच्चान दे टुकडे करके मामा दी चोली बिच पाया जान्दा ते निके निके बच्चानू उपर उछाल के नेज्यां दी नोक ते टांग के शिहीद किता जान्दा नेज्या तलवार जा पाले दा अगला तिक्खा पासा ता उन्ना दे टांग के उन्ना नू शिहीद किता जान्दा इस तो बाज जिक्रों दा है बंद बंद कटे जान्दा पंजाब दा एक होर गवर्नर जकरिया खान जिसने की गुरू गोविन सिंग जी दे सिक्ख पाई मनी सिंग नू शिहीद किता सी पाई मनी सिंग जी हर मिंदर साहिब दे मुख गरंती भी रहे हन सिक्खान दे दिवाली दा मिला अमर सरविच लगदा सी उसनू जकरिया खान ने बंद कर देता सी पाई मनी सिंग जी ने मुगल हकूमत ना गल करके थे मेला लाउन धी आग्या मंगी ताँ गुवर्णम ने दास हजार रुपया इस दे बदले मंगया पर उस दी नियत विच खोट आगया इत्थे कठे होई सिखानू उसने मारम दा फैसला कर लिया पाई मनी सिंग जी ने मेल दे मेला ना करवान दा फैसला कर लिया जदो मेला नहीं होया ते दास हजार रुपया नहीं दिता गया ता मुगला ने पाई मनी सिंग जी नू गिर्फतार कर लिया उनना नू ता रंबा धनली किया गया पाई मनी सिंग जी दे मना करन दे उनना दा बंद बंद काट के उनन तेवी साथे हड्डियां दे पार्स मुर्देयां एस तना छोटे-छोटे टुकडे करके उन्हानूं शिहीद किता गया चरक्षडियां दे चड़े एस दस बंद जक्रिया खान तो अगले गवर्नर याहिया खान नाल जुर्दा है 275 विच उहो पंजाव दा गवर्नर सी ते पहला वाली नीती नू जारी राखदे होई सिख्खां ते अत्याचार कर रहा सी जाया खान पाई सुबेग सिंग ते उस दे पुत्तर शावाज सिंग नू पसंद नहीं सी करदा दोना नू उसने तरम बदन लई किया मना कर्म ते उनना नू भी तसीहे दिते गए फिर चरखडियां ते चार के शहीद किता गया चरखडी तस्वीर वेच तुसी देख रहे हों चरखे वरगे दो गोल को मदे होए के रे जिनना दे उपर तिखियां शुरियां लगियां हो यहान ता एस तरह बंदे नू बंद के उनना नू विच कुमा अधिता जानदा है एस तरह उनना दोने प्योप उत्रानू ते बाद दे विच उनना दे नास बंद रखन वाले होर भी हजा आरा सिखा नू एसे तरह शिहीद किता गया कानुवाल दे जंगल इत्थे एक गुर्दासपुर जिले दे विच हन 1746 दे विच इत्थे मुसलमाना दी फौज पहारी राजान दी फौज ते सिख फौज दे द्रम्यान काफी पारी जुद्ध होया सी इसनू छोटा अकल दूका रा नाम तो भी जाने जानदा है इत्थे भी सिख फौज बरी बहाद द्री नाल लड़ी नौ दास हजार दे करीब सिखां दिये थे शिहीदी होई बार के रखी फौज ने जंगल नू अगला दिती जिस करके बहुत सारे अगविच सड़के भी सिख शिहीद होई ये सारा कोज कानू वाल दे जंगला दे विच पेशेक विता गुलाव दी फसल दी व्यक्या सानू थापना गुरू गोविन सिंग दी शीश तलीते रखना जान दे हां तती तवीते वैट के गीत गाईये आरे हेट भी जिन्दगी मान दे हां कभी कहनदा है कि सानू दस में गुरू गोविन सिंग जी दा आशिरवाद मिले होया है उन्ना दी किरपादे नाल असी देश लई, कौम लई, तर्म लई, हर कुर्बानी देन लई त्यार हां जिस्तरां तत्ती तवीते बैट के शीरवगुरू अर्जन देवजी ने तेरापाना मिठल कहके प्रभुपक्ती ते गीत गाई ते पाई मती दास नू आरे नाल चीर्या गया, फेर भी उन्ना ने जुलम दे सैंदे होये भी जिंदगी दे अनांद नू मानेया है शीष गांज ते गड़ी चमकार वाली सानू आजिवी जुजना दास देने शीष गांज दे स्थान ते गुरू तेगबहा दर जीदी शिही दी होई सी ते चमकार दी गड़ी विच गुरू गोमिस सिंग जी दे बड़े सैव जादे बाबा जीस सेंग ते जुजार सेंग शिहीद होई ओ थामा सानू जुलम दे खलाफ जुजन दी लड़न दी प्रेरना दिन्दिया हन जाके पुछलो कंद सरहंद दी नू बाल चिने होई कितना हस देने जे कर साध्या कुर्वानिया वारे पुछना होवे ता तुसी सरहंद दी कांद विच जयोंदा ही चिने के शिहीद कीते गए गुरु गुम सिंग जी दे, छोटे सहब जादे, बाबा जी सिंग ते जुजार सिंग तो तुसी एगल पुछ सकदे हो, की चीही दी, हास दी होई चीही दी किस तरह दित्ती जान्दी है, मीर मनुने वाडियां लाखपाणियां सी फेर भी खिडे गुल जार मांग। सिंखां दे वड़े होई सिरां दे मुल पॉधासी, ता साड़ा असला डिगण दी वजाए, होर भी बलंद हो गया। जालम ने बच्या नू उपर उचाल के नेज्या ते टंग के शिहीद कर दिता, पर ए देखके भी मामा बिल्कुल नहीं कवरा या, वो अपने सिदकतों बिल्कुल भी नहीं डोल लिया। बंद बंद भी कटके वेख चुके फुल मैकपनों फेरना बंद होई। कवी कहना कि जालमा ने शिरीग दा अंग अंग कटके देख लिया। पाई मनी सिंग दा बंद बंद कटके शिर कीता गया सी। पर फेर भी उनना ने उपकार दी पावना नहीं शड़ी। पाई सुवेग सेंग ते पाई शावा सेंग वांगूं। ओहो साधे चरखणियां दे चार के साधे सिदक नूं सबर संतोक नूं पर्ख दे रहे। पर साधे होँसले होर बलंद हुन दे गए। एस मिट्टी दे नाल है इश्क सानूं नाल खून दे एस नूं रंग दे रहे। एस देश दी मिट्टी नाल सानूं बहुत प्यार है। एस वास्ते असी अपना खून डोल लिया है। मजबूरी दे विच कानू वान दे जंगला विच वठे खैर फेर भी देश दी मंग देरे। बूरी दे विच सानूं कानू वान दे जंगला विच वी जाना प्या। उत्थे वैठ के वी असी अपने देश दी अपनी कौम दी खैर मंगी वतन वास्ते उत्थे जाके वी चिही दियां देतिया। जदो अंबानू लग गया भूर होवे कोईल आण के उस्थां चैक दी है। कभी कहना है कि जदो अंबानू भूर पैजान दा है कोईल उत्थे आके डेरा लालें दी है ते मिठे मिठे गीद गौंदी है। एसे तरह जिथे जिथे कही चीदा दी रात डुल्ले उत्थे फसल गुलावदी महक दी है। कभी कहना है कि अपने हक्कानू प्राप्त कर लई किस तरह जुज्या जन्दा है किस तरह कुर्बानी किती जन्दी है। किस तरह जिथे जन्दी है कदे भी अपनी मांगतों अपने हकतों पिछे नहीं हटीदा। ते हमेशा असी लड़के कुर्बानियां देके शिहीदियां देके असी अपने हक्कनू लिया है। एता सीगी जी कविता गुलाव दी फसल ते उस दा उस दी व्यक्यां। इस कविता दे विच आये प्रशन पे उन्ना दे उत्तर इस परकार हन। सानू केस दी थापना है। सानू दसमे गुरू गोविन सिंग जी दी थापना है। प्रशन तत्ती तवी उपर कौन वैठे सन। तत्ती तवी उपर पंजमे गुरू आर्जन देव जी वैठे सन। उननों तत्तित अमीते बठाके दे बेफर, तत्ता रेथ पाके शहीद कीता गया सी. शीश गंज ते गड़ी चमकौर तों कवीदा कीपाव है शीश गंज विच गुरु तेग बहादर जीने बलिदान दिता सी ते गड़ी चमकौर विच गुरु गोमिश सिंग जीदे वड़े साहव जादे बाबा जी सिंग ते जुजार सिंग शीश गुरु ते गुलाब दी फसल किते महकदी है जित्थे शीश गुरुबान नी कर दियान उत्थे गुलाब दी फसल महकदी है चरक्षडियां ते कौन चड़या सी पाई सुभेग सेंग ते पाई शावाज सेंग नूं चरक्षडियां ते चाड़ के शहीद किता गया आरेहेट जिंदगी मानन तो की पाब है आरे हेट जिंदगी मानन तो पाव मुसीवतानू खड़े खिडे मत्थे परिवान करनतों है कि हास केश हीद्धी किस तरह दित्ती जन्दी है कविता वेच आए शावदत ते उन्ना भी वाका विच वरतों शीश दिल्ली विखे सीश गंज गुर्दवारा है तली सूर में अपना सिर तली ते तर के लर्देहन गुलजार वसांत रोते विच फुलां दी गुलजार शाज आंदी है मुल मीर मन्नू ने सिंगा दे सिरा दे मुल पाए चरखडी पाई सुभेग सेंग ते पाई शावार सेंग नू चरखडियां ते चार के शीश दिल्ली किता गया मिट्टी सानू देश दी मिट्टी नाल बहुत प्यार है जंगल कानुवान दे जंगल विच हजारा सिखा ने अपनी शीजी दी दिती देश सानु अपने देश नाल अथा प्यार है कोईल कोईल दी वाज मिठी हुंदी है पेट सूर में जुद दे मदान विच का देवी पेट नहीं दखाऊंदे एक वित्ता पंजाबी दे प्रसिद कवी हर्पा जिन सेंग हुंदल दी लिखी होई है हर्पा जिन सेंग हुंदल इन्ना दा जनम उन्नी सो चौंती दे विच लायलपूर उन पाकस्तान दे विच होया सी इन्ना ने जेडियां कावसंगरा लिखे उन्ना दे नामहन, मार्ग, असल गल, काले दें, जेल अंदर जेल, चान्न दा सर्नावा, आग दा भूटा, सातलोज दा सर्नावा, जंग नामा पंजाब, रांगा पो अपन, मेरे समकाली कवी, कवित्त दी तलाश, कवियां दे अंगसां, सन् संताली दे दें, नजरबंदी दें, कवित्ता दे रूबर मेरी गजल स्तारें दी साथ ए ना दिया पर सिद रचनामा हन तन वाद